एक बार जंगल में कुछ बच्चे घूमने गए। जंगल बहुत विशाल था। उन्होंने सोचा, हम इतना बड़ा जंगल कैसे घूमेंगे? तभी उन्हें वहाँ एक भारी भरकम बड़ा सा हाथी मिला। उन्होंने हाथी से कहा, हाथी दादा हाथी दादा, क्या आप हमें जंगल की सैर करवाएंगे? हाथी दादा तुरंत मान गए और उन्होंने बच्चों को झट से अपनी पीठ पर बिठा लिया। बच्चे खुशी से गाने लगे, ला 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 ला। तभी बच्चों को एक शेर दिखाई दिया। बच्चे बोले, देखो कितना सुंदर शेर है, उसकी काली काली धारियाँ कितनी सुंदर लग रही हैं। आगे जाने पर बच्चों को एक चीता दिखाई दिया। बच्चे खुशी से उछल पड़े, देखो देखो, इस चीते की सुंदर सुंदर बिंदियाँ, कितना सुंदर दिख रहा है। वे आगे बढ़े तो उन्हें एक पेड़ के नीचे मोर नाचता हुआ दिखाई दिया और एक टहनी पर तोता गाना गा रहा है। बच्चे नाचते हुए मोर को देखकर एक साथ बोले, वाह, कितना मनमोहक लग रहा है यह सुंदर एवं रंग बिरंगे पंखों वाला मोर। सभी बच्चे मोर को एक टक ताकते रहे। तभी एक बच्चे ने कहा, अरे वह देखो, पेड़ की टहनी पर हरा हरा मिट्ठू और उसकी लाल लाल चोंच, कितना प्यारा लग रहा है। हाथी चुपचाप सबकी बातें बड़े ध्यान से सुन रहा था। बच्चों को जंगल घुमा फिराकर सभी को वापस छोड़ दिया, पर हाथी एक जगह चुपचाप खड़ा हो गया और रोने लगा। हाथी के रोने की आवाज़ सुनकर ची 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 चिड़िया आई और बोली, क्या हुआ हाथी दादा, क्यों रो रहे हो? हाथी ने चींची चिड़िया से कहा, आज मैंने कुछ बच्चों को जंगल घुमाया। उन्होंने सभी जानवरों की बहुत प्रशंसा की। उन्होंने शेर की धारियाँ, चीते की बिंदियाँ, तोते का हरा रंग एवं लाल चोंच, मोर के रंग बिरंगे पंख सब बहुत अच्छे लगे, पर उन्होंने मेरे बारे में कुछ नहीं कहा। मेरा रंग बहुत बुरा है, देखो ना मैं कितना बुरा दिखता हूँ। काश मैं भी रंगीन होता तो बच्चे मेरे लिए भी कुछ कहते। यह सुनकर चींची चिड़िया बोली, हाथी दादा उदास मत हो, मैं कुछ करती हूँ। यह कहकर चींची चिड़िया फुर्र से उड़ गई।
उड़कर वह शेर के पास गई और बोली, शेर, हाथी दादा बहुत दुखी हैं, क्या आप उनकी मदद करोगे? शेर ने कहा, हाँ हाँ, कहो क्या करना है। चींची चिड़िया बोली, उन्हें आप अपनी थोड़ी सी धारियाँ दे दो और अपना थोड़ा सा रंग दे दो। शेर ने कहा, हाँ हाँ ज़रूर। फिर चींची चिड़िया चीते के भाई के पास गई। चींची चिड़िया बोली, चीते भाई, हाथी दादा बहुत दुखी हैं, क्या आप उनकी मदद करोगे? चीता भाई बोला, हाँ हाँ, क्या करना है? चींची चिड़िया बोली, उन्हें आप अपनी थोड़ी सी बिंदियाँ दे दो और अपना थोड़ा सा रंग दे दो। चीते भाई ने कहा, हाँ हाँ ज़रूर। फिर चींची चिड़िया मिट्ठू भैया के पास गई और बोली, मिट्ठू भैया, हाथी दादा बहुत उदास हैं, क्या आप उनकी मदद करोगे? मिट्ठू मियाँ बोले, हाँ हाँ, कहो क्या करना है। चींची चिड़िया ने कहा, क्या आप उन्हें अपना हरा एवं लाल रंग दोगे? मिट्ठू ने कहा, हाँ हाँ ज़रूर। फिर चींची चिड़िया मोर भैया के पास गई और बोली, मोर भैया, मोर भैया, हाथी दादा बहुत उदास हैं, क्या आप उनकी मदद करोगे? मोर बोला, हाँ हाँ, कहो क्या करना है। चींची चिड़िया बोली, उन्हें आप अपना सुंदर रंग दे दो। मोर बोला, हाँ हाँ ज़रूर। अब शेर, चीता, तोता और मोर सब हाथी दादा के पास गए और सबने अपना अपना थोड़ा रंग हाथी दादा को दे दिया। हाथी दादा रंगीन हो गए, वो खुशी से नाचने लगे। उनको खुश देखकर चींची चिड़िया भी खुश हो गई और वह भी नाचने लगी। अगले दिन बच्चे जंगल में घूमने गए। रंग बिरंगे हाथी को देखकर सारे बच्चे डर गए। हमारे हाथी दादा कहाँ हैं, हमारे हाथी दादा कहाँ हैं, ये कौन सा विचित्र जानवर है। बच्चे जोर जोर से चिल्लाने लगे। बच्चे इधर उधर भागने लगे। हमारे हाथी दादा तो कितने प्यारे थे। यह सुनकर हाथी फिर से दुखी हो गया। उसने सोचा, बच्चों को तो मेरा वही रंग पसंद था, वही रूप पसंद था, मैंने ही गलत समझ लिया, अब मैं क्या करूं? तभी हाथी दादा को सामने तालाब दिखाई दिया। हाथी दादा तालाब में गए और रगड़ रगड़ कर खूब नहाया और अपना रंग छुड़ा लिया और फिर से वे वैसे ही दिखने लगे। उन्हें देखकर बच्चे बहुत खुश हो गए और उछल उछल कर उनकी पीठ पर बैठ गए। हाथी दादा झूमते हुए उन्हें जंगल घुमाने लगे और सारे बच्चे गाना गाने लगे। ला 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 ला।